आज की वीडियो में हम इस डिज़ाइनर बेबी प्लाजो को बनाएंगे। आज जो हम ये प्लाजो बना रहे हैं ये दो साल की बेबी के लिए बना रहे हैं। ऊपर हमने इस प्लाजो में इलास्टिक को लगाया है जिससे जो हमारी बेबी की कमर है वो कंफर्टेबल रहे, और नीचे हमने फुल घेर के साथ इस प्लाजो को बनाया है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्टाइलिश और अट्रैक्टिव ये प्लाजो लग रहा है। इस प्लाजो को आप अपनी बेबी को जब वियर कराएंगे तो आपकी बेबी का जो लुक है वो और भी ज़्यादा स्टाइलिश और अट्रैक्टिव आएगा। अगर आप ये प्लाजो बनाना चाहते हैं तो आप वीडियो को कंप्लीट देखते रहें। आज जो हम ये बेबी प्लाजो बना रहे हैं ये मात्र आधा मीटर कपड़ा है हमारे पास, और इस आधा मीटर कपड़े से हम ये बेबी प्लाजो बनाएंगे। सबसे पहले जो हमारे पास जो हमारा कपड़ा है उसको हमें उल्टी साइड में फोल्ड कर लेना है। और अब हमने अपने कपड़े को उल्टी साइड फोल्ड कर लिया है, और फोल्ड करने के बाद अब जो हमारा कपड़ा है उस कंप्लीट कपड़े को हमें डबल फोल्ड कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने जो हमारा कपड़ा है उसको कंप्लीट डबल फोल्ड कर लिया है। हमने कंप्लीट फोल्ड इसलिए किया है जो हमारा ये नीचे का घेर है ये कंप्लीट हम अपने प्लाजो में घेर रखेंगे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं आज की वीडियो में हम ये प्लाजो बनाएंगे। तो हमें जो आधा मीटर कपड़ा है उसमें लेंथ में तो कोई हमें कम या ज़्यादा एक्स्ट्रा ऐड नहीं करना है। तो सबसे पहले प्लाजो की कटिंग करने के लिए हम दो इंच का निशान एक कॉर्नर पर लगाएंगे और इस दो इंच के निशान को हम नीचे तक एक वी शेप में मिला देंगे। ए लाइन प्लाजो का हमारा लुक आएगा जो बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश लगेगा। इस तरह हमने इस प्लाजो के जो साइड में दो इंच का निशान लगाया इसको वी शेप में मिला दिया। अब हम अपने प्लाजो की कमर लेंगे, आठ इंच हम अपनी कमर का निशान लगाएंगे। अब हम साढ़े आठ इंच का अपनी जो प्लाजो है उस प्लाजो में आसन को लगाएंगे। इस तरह हम आठ इंच कमर लेंगे और साढ़े आठ इंच आसन ले लेंगे और इस आसन में गोलाई ऐड कर लेंगे। और गोलाई ऐड करने के बाद अब जो हमने ड्राइंग बनाई है इस ड्राइंग की कटिंग कर लेंगे। आप वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखते रहें। वीडियो में हर चीज़ हमने बिल्कुल क्लियरली बताई है। वीडियो देखने के बाद आप इस प्लाजो को आसानी से घर बैठे बना सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। इस तरह आप देख सकते हैं हमारे पास फोर लेयर हमारे प्लाजो की कटिंग हो चुकी है। अब हम अपने प्लाजो की सिलाई करेंगे। तो प्लाजो को सीलने के लिए सबसे पहले आप देख सकते हैं हमारे पास ये चार लेयर हैं। तो सबसे पहले हमें दो लेयर एक तरफ लेनी है और दो लेयर को एक तरफ रखना है। आप देख सकते हैं ये हमारे पास दो लेयर है और इन दोनों लेयर के हमको जो हमारा आसन है उस आसन को सील लेना है। सेम इसी तरह हमारे पास जो दो लेयर और बची हुई हैं उन दोनों लेयर के आसन को भी सील लेना है।
अब आप देख सकते हैं हमने अपने दो दो पार्ट्स थे, उन दोनों पार्ट्स के आसन को सील लिया है। इस तरह आसन को सीलने के बाद अब हमें जो हमारे प्लाजो है उसके आसन को सील लिया और सीलने के बाद इन दोनों पार्ट्स को हमें ऊपर नीचे रखना है। ध्यान रखना है सीधी वाली साइड है वो अंदर की साइड रखनी है हमको, और अंदर की साइड रखने के बाद अब हमें इन दोनों प्लाजो को ऊपर नीचे रख लेना है। अब जो हमारे प्लाजो की साइड से फिटिंग है, जहाँ से हमने दो इंच वी शेप में कटिंग की थी, इन दोनों तरफ से अपने प्लाजो को सील लेना है। अगर आप हमारे channel पर बिल्कुल नए हैं और channel पर फर्स्ट टाइम आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप हमारे channel को subscribe करके बेल बटन ज़रूर दबा लें। ऐसी बहुत सारी वीडियोस हमारे channel पर अवेलेबल हैं, जिनको देखकर आप डिज़ाइनर मास्क, डिज़ाइनर बेबी कपड़े, कुर्ती के गले, सूट के गले बहुत कुछ बनाना सीख सकते हैं। तो आप हमारे channel को subscribe करके बेल बटन ज़रूर दबा लें। इस तरह आप देख सकते हैं हमने दोनों साइड से फिटिंग को सील लिया है। दोनों साइड फिटिंग सीलने के बाद आप हमारे प्लाजो का जो लुक है वो देख सकते हैं। अब हमें अपने प्लाजो में अपनी कमर को सीलना है। जहां हम लास्टिक अटैच करेंगे अपनी कमर में, उस कमर को सील लेना है। तो हमें बिल्कुल थोड़ा फोल्ड करना है और फिर हम आधा इंच लास्टिक इसमें डालेंगे। तो आधा इंच साइज़ में हमको अपनी जो मोहरी है कमर की, उस कमर को ऊपर से सील लेना है, आधा इंच अंदर की साइड फोल्ड करते हुए। इस तरह हम आधा इंच के साइज़ में कंप्लीट जो हमारी ऊपर की कमर है उस कंप्लीट कमर को सील लेंगे। अब जैसे कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ से सीलना स्टार्ट किया था। अब हमें दो या तीन इंच के स्पेस में नहीं सीलना है, दो या तीन इंच का स्पेस हमें बिना सीले रखना है, क्योंकि इस स्पेस से हम लास्टिक को अंदर डालेंगे और लास्टिक को डालने के बाद हम इस कंप्लीट स्पेस को भी सील लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं ये हमने लास्टिक लिया है और जो ये लास्टिक आप देख सकते हैं साढ़े पंद्रह इंच हमने लंबा लास्टिक लिया है और आधा इंच इस लास्टिक की चौड़ाई है। अब हमको सेफ्टी पिन की हेल्प से इस लास्टिक को, जो हमने ये दो इंच की मोहरी को नहीं सिला है कमर को, इस कमर से यहाँ से जहाँ से नहीं सिला है यहाँ से लास्टिक को अंदर की साइड डाल लेना है। कंप्लीट लास्टिक हम दूसरी साइड से निकाल लेंगे अंदर डालकर। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने अपने कंप्लीट लास्टिक है उसको अपनी कमर में डाल लिया है। डालने के बाद अब हमको दोनों लास्टिक को ऊपर नीचे रखना है और अपने कम जो दोनों लास्टिक के दो पीस हैं इन दोनों पीस को आस, आपस में सील लेना है ऊपर नीचे रखकर।
हमने अपने लास्टिक को सील लिया है। सीलने के बाद हमको अपने कंप्लीट लास, जो लास्टिक है उसको अंदर की साइड डाल लेना है। और लास्टिक को डालने के बाद जो अब हमने ये स्पेस नहीं सिला था, इस स्पेस को भी हम बंद कर लेंगे, सील लेंगे। इस तरह आप देख सकते हैं हमने अपनी कमर में बहुत ही आसान तरीके से लास्टिक को डाल लिया है। इस तरह हमने लास्टिक को डाल लिया है। लास्टिक डालने के बाद अब जो हमारे नीचे की मोहरी वाली फिटिंग है, उस मोहरी वाली फिटिंग को सीलेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस तरह हम इस अपनी मोहरी वाली जो फिटिंग है हमारी, इस मोहरी वाली फिटिंग को सील लेंगे। मात्र पाँच मिनट में आज की वीडियो में हम ये प्लाजो बनाना सिखाएंगे। और आप वीडियो को अभी तक देख लिया है इतना, तो आप हंड्रेड परसेंट इस प्लाजो को घर बैठे बना सकते हैं। इस तरह आप देख सकते हैं हमने अपने प्लाजो को ऊपर से और लासन से सील लिया है। अब हमें अपने प्लाजो को नीचे की साइड से फोल्ड कर लेना है। बिल्कुल पतला पतला हमें फोल्ड करना है नीचे की साइड से, क्योंकि इस पर हम बाद में गोटा लगा लेंगे। गोटा लगाने के बाद जो हमारे प्लाजो का लुक है वो और भी ज़्यादा स्टाइलिश आएगा। इस तरह आप देख सकते हैं हमने नीचे से अपने प्लाजो को है वो सील लिया है। सीलने के बाद अब हमने अपने प्लाजो की मोहरी को भी फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद अब हम इसमें जो पतला वाला गोटा है हमारे पास, इस गोटे को लगाएंगे। ये गोटा आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल मिल जाएगा, जो बहुत ही सस्ता है। तो आप इस गोटे को, जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने तीन तीन लेयर अपने प्लाजो में नीचे की साइड लगा ली है। अगर आपको प्लाजो बनाने में अब भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कमेंट करके बता सकते हैं। हम आप हर एक कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करते हैं। इस तरह आज की वीडियो में हमने बहुत ही आसान तरीके से इस डिज़ाइनर प्लाजो को बनाया है। आप इस प्लाजो के ऊपर क्रॉप टॉप या फिर आप एक कुर्ती बना सकते हैं अपनी बेबी के लिए, जिससे जो प्लाजो का लुक है वो और भी ज़्यादा स्टाइलिश और अट्रैक्टिव आएगा। अदरवाइज़ आप इस प्लाजो को टी शर्ट के साथ भी वियर करा सकते हैं। टी शर्ट के साथ भी इस प्लाजो का लुक है वो बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश और अट्रैक्टिव आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और channel par naye hain तो channel को subscribe जरूर कर लें।